फिर वो सुभे के समय खुदाई में लग जाता है और उसे वहां बहुत सारा सोना मिलता है वो उस सोने को देखकर सोच में पढ़ जाता है और इमोशनल हो जाता है कोरपी को आगे रास्ते में कुछ आदमी मिलते हैं उनके पास हतियार भी होते हैं और एक ट्रक में कुछ लड़किया भी होती है और उनके पास एक टैंक भी होता है कोरपी अपना सोना इकठा करने लगता है वे ट्रक और टैंक लेकर उसके पास ही आ जाते हैं कोर्पी सारा सोना इकठा करके एक पत्थर उठा लेता है वे उसको गोली मारने ही वाले होते है पर कोर्पी वो पत्थर माइन पर मार देता है और माइन फट जाता है वहां काफी धूल उड़ जाती है और वे सभी उस पर गोली चला देते है पर कोर्बी एक लोही की पलेट से अपना बचाओ करता है और पीछे हटता रहता है गिरवे आगे दो लड़कियों को चलाते है और उनके पीछे टैंक और ट्रक लेकर चलते है